Sindh Public Service Commission, Punjab Public Service Commission, KPK और बलूचिस्तान के वन पेपर की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको Pakistan Affairs के सब्जेक्ट को तैयार किस तरह करना चाहिए, आज मैं सिर्फ उनको डिस्कस करूंगा। आ, आप Pakistan Affairs सब्जेक्ट को चार हिस्सों में बांटें। नंबर वन, जोग्राफिकल पर्सपेक्टिव में आप पहले थियोरेटिकल पढ़ें, थियोरेटिकल पढ़ के आप फिर एमसीक्यू की तरफ आ जाएं। आप स्टार्ट एमसीक्यू से करते हैं, ये बहुत गलत तरीक़ेकार है आपका तैयार करने का। और number two, political history of Pakistan को देखें, प्री पार्टीशन का पार्ट भी आपने ऐड करना है अठारह सौ सत्तावन से लेकर 1947 तक। उसके बाद आप थियोरेटिकल पढ़ें, उसके बाद एमसीक्यू तैयार करें, आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे आप ये चीज़। नंबर तीसरा, फिर आप आ जाएं कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री के पास। पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री है 1947 से लेके अप टू नाउ, आप उसको पहले थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव में पढ़ें, फिर आप एमसीक्यू की तरफ आ जाएं। लास्ट वन, आप जो है पाकिस्तान के जो अकॉर्ड्स हुए हैं, अग्रीमेंट्स हुए हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, जैसे इंडस वाटर ट्रीटी है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और ये कब हुई, उनका मेन थीम क्या था और कौन मीडिएटर था, और उसके बाद इंडिया के अलावा बांग्लादेश के साथ कौन सी हुई है, ईरान के साथ कौन सी हुई है, अमेरिका के साथ कौन सी हुई है, जैसे सी पैक है, और इस तरह तमाम तर जो एग्रीमेंट्स हैं आप उनको पहले थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव के अंदर पढ़ें, फिर आप एमसीक्यू की तरफ आ जाएं। आप डायरेक्ट एमसीक्यू पढ़ते हैं, एमसीक्यू पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। ये दो दिन तीन दिन तक आपके दिमाग में रहेंगे एमसीक्यूज, फिर भूल जाएंगे आप। जब तक आपको क्रोनोलॉजिकल आर्डर का पता नहीं है, जब तक आपको थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव का पता नहीं है, एमसीक्यू हल करना आपके लिए बहुत बड़ा मुश्किल हो जाएगा। Thank you for watching this video.